Subscribe to our channel and press the bell icon. प्रिय विद्यार्थी मित्रों, नौवीं कक्षा की पहली कविता नदी की पुकार, इसमें आप तमाम का स्वागत है। आ, पहले हम इसे समझ लेंगे कि ये जो कविता लिखी गई है इसमें किस बात पर चर्चा की गई है। इसमें शुद्ध जल की आवश्यकता पर चर्चा कर सकते हैं आप, और इसमें आपको इसकी विशेषता क्या है। ये कविता में कवि मानव जीवन में नदी के महत्व पर प्रकाश डालता है। वह हमें बता रहे हैं कि जीवन प्रदान करने वाली नदियों को हमें प्रदूषित प्रदूषित नहीं करना चाहिए। परिचय, ये नदी की पुकार ये कविता किसने लिखी है? ये सुरेश चंद्र मिश्र ने लिखी है। इनका परिचय, इनका जन्म 18 मई 1965 धनौपुर, प्रतापगढ़, उत्तर प्रदेश में हुआ। आप आधुनिक हिंदी कविता क्षेत्र के जाने माने गीतकार हैं। इनकी रचनाएं संकल्प, जय गणेश, वीर शिवाजी, पत्नी पूजा, काव्य संग्रह, ये चर्चित कृतियाँ हैं। अब गीत क्या होता है? ये सामान्यतः स्वर, पद और ताल से युक्त गान की गीत है। इनमें एक मुखड़ा और कुछ अंतरे होते हैं। प्रस्तुत गीत के माध्यम से कवि ने हमारे जीवन में नदी के योगदान को दर्शाते हुए इसे प्रदूषण मुक्त रखने के लिए प्रेरित किया है। अब ये नदी की जो पुकार है ये श्रवणीय है और इसमें नदी जो है सुधार परियोजना वगैरह के साथ साथ यहाँ पर आपके लिए एक भेंट के तौर पर प्रस्तुत की गई है। चलिए इसका वाचन करते हैं और इसे समझते हैं। सबको जीवन देने वाली करती सदा भलाई रे, सबको जीवन देने वाली करती सदा भलाई रे, कल कल करती नदियाँ कहती मुझे बचा लो भाई रे। अब इस आ, इस मुखड़े में नदी क्या कह रही है? यानी कवि का कहना है कि नदी सबको जल रूपी जीवन देकर भलाई का काम करती है। वो कल कल की ध्वनि के साथ निरंतर बहती रहती है और सबसे कहती है कि भाइयों मुझे प्रदूषण से बचाओ, मैं सदा अपनी मर्यादा में बहती हूँ, जो भी मुझे पुकारता है मैं उसे अपना अमृत जैसा जल देकर उसकी प्यास को बुझाती हूँ। मेरा जीवन परोपकार है, हे भाइयों पागल मत बनो, मुझे बचा लो। अब दूसरे में यहाँ पर हमें समझते हैं, मर्यादा में बहने वाली, मर्यादा में बहने वाली होकर अमृत धारा, प्यास बुझाती हूँ उसकी जिसने भी मुझको पुकारा। परहित का जीवन है अपना मत बनिए सौदाई रे, कल कल करती नदियाँ कहती मुझे बचा लो भाई रे। अब इसमें दोबारा क्या कहती है, ये मर्यादा में बहने की बात कहती है और कहती है कि नदी की जो धारा है वो अमृत धारा है, जीवनदायी धारा है, वो सबकी प्यास बुझाती है और जिसने भी पुकारा उसके उसकी तृष्णा को तृप्त करती है और वो परहित जीवन का बताती है और सबको कहती है कि कोई उसे सौदाई ना बने, उसका दुश्मन ना बने, गैर ना समझे और वो सबसे याचना कर रही है कि उसे बचा ले। गिरिवन से निकली थी, गिरिवन से निकली थी तब मैं मन में पाला था सपना। गिरिवन से निकली थी तब मन में पाला था सपना, जो भी पथ में मिल जाए बस उसे बना लो अपना। मगर मगर मलिनता लोगों ने तो मुझ में डाल मिलाई रे, कल कल करती नदियाँ कहती मुझे बचा लो भाई रे। अब जब मैं, नदी कहती है कि जब मैं पर्वत से नीचे उतरी, घने जंगलों में आई, तब मैंने मन में संकल्प लिया था कि जो मुझे प, जो भी मुझे पथ में मिलेगा, रास्ते में मिलेगा, मैं उसे अपना बना लूँगी। परंतु लोग मेरे पानी में कूड़ा कचरा गंदगी डालकर उसे मलिन करते हैं और मेरे कलकल भरती हुई धारा को जो बहती रहती है, निरंतर बहती है, उसे प्रदूषित कर देते हैं। नदिया के तट पर बैठो, नदिया के तट पर बैठो तो, नदिया के तट पर बैठो तो हरदम गीत सुनाती, नदिया के तट पर बैठो तो हरदम गीत सुनाती। सुख पड़ जाए तो भी कितनों की प्यास बुझाती, बिना शुल्क जल देती दे देती, कितनी आए महंगाई रे, कल कल करती नदियाँ कहती मुझे बचा लो भाई रे। अब इस आ, इसमें कवि कहते हैं कि नदी के तट पर बैठने पर बहुत अच्छा लगता है, बहुत सुकून मिलता है। नदी के बहने की आवाज़ कानों के गीत के समान होती है। समय पर वर्षा ना होने के कारण सूखा पड़ जाए तो भी नदी लोगों की प्यास बुझाती है, चाहे कितने भी पानी, कितनी भी महंगाई हो, नदी बिना शुल्क पानी देती है। और नदी कल कल की ध्वनि के साथ निरंतर बहती रहती है और सबसे कहती है कि भाइयों मुझे बचा लो। नदियाँ नहीं रहेंगी तो सागर भी मुरझाएगा, नदियाँ नहीं रहेगी तो सागर भी मुरझाएगा, मुझे बताओ नाला तब किससे मिलने जाएगा। हो हैया हो हैया की धुन ना दे कभी सुनाई रे, कल कल करती नदियाँ कहती मुझे बचा लो भाई रे। अब इस कविता के इस मुखड़े में कवि कहते हैं कि यदि नदी का अस्तित्व समाप्त हो जाए तो सागर में भी धीरे धीरे जल कम हो जाएगा।
नदी नहीं रहेगी तो नालों का पानी कहाँ जाकर मिलेगा। नदियों में अनेक नाविक अपनी नाव लेकर जाते हैं और है हैया हो हैया हो कहते हैं और वो गीत गाते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान जाते हैं। नदी नहीं रहेगी तो ये मधुर गीत भी नहीं सुनाई देंगे। तो नदी कल कल की ध्वनि के साथ निरंतर बहती रहती है और सबसे निवेदन करती है कि उसे बचा ले। झरना बनकर मैंने, झरना बनकर मैंने नैनों को बांटी खुशहाली, झरना बनकर मैंने नैनों को बांटी खुशहाली, सरिता बनकर करके, सरिता बन करके खेतों में फैलाई हरियाली, खारे सागर में मिलकर, खारे सागर में मिलकर मैंने दिया मिठाई रे, कल कल करती नदियाँ कहती मुझे बचा लो भाई रे। अब इस आखिरी मुखड़े में कहते हैं कवि कि झरने के रूप में मैंने न जाने कितने लोगों की आंखों को प्रसन्नता दी, उसे खेतों को सिंचाई के लिए जल देकर हरियाली फैलाई। जब मैं सागर के खारे पानी में मिलती हूँ तो उसे भी अपनी मिठास देती हूँ। नदी कलकल की ध्वनि के साथ निरंतर बहती रहती है और सबसे कहती है कि मुझे बचा लो रे भाई। उम्मीद है आपको ये कविता समझ में आई होगी। अगले वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।